इस दिन से शुरू है शारदीय नवरात्रि। जान ले इस त्योहार से जुड़ी ये महत्वपूर्ण बातें। शारदीय नवरात्रि इन हिंदी। शारदीय नवरात्रि हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण धार्मिक त्योहारों में से एक है। हर साल आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से शारदीय नवरात्र की शुरुआत होती है, जिसका समापन नवमी तिथि पर होता है। इस अवधि के दौरान मां दुर्गा के नौ रूपों की विशेष पूजा अर्चना करने का विधान है। इस त्योहार में मां दुर्गा की अपार कृपा प्राप्त होती है। आइए इस ब्लॉग में जानते हैं शारदीय नवरात्र से जुड़ी महत्वपूर्ण बातों के बारे में। शारदीय नवरात्रि के बारे में। शारदीय नवरात्रि हिंदू धर्म में सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है। यह नौ दिनों का त्योहार है जो देवी दुर्गा की पूजा के लिए समर्पित है। शारदीय नवरात्रि इन हिंदी को देवी दुर्गा के नव रूपों की पूजा के लिए मनाया जाता है। इन नौ रूपों को नवदुर्गा कहा जाता है। शारदीय नवरात्रि महत्वपूर्ण है क्योंकि यह देवी दुर्गा की शक्ति और महिमा का जश्न मनाता है। यह त्योहार भक्तों को देवी दुर्गा से आशीर्वाद और शक्ति प्राप्त करने का अवसर प्रदान करता है। शारदीय नवरात्र 2024 तिथि, शारदीय नवरात्रि 2024। शारदीय नवरात्र 2024 तिथि, शारदीय नवरात्रि 2024 स्टार्ट डेट समझना जरूरी है। आपको बता दें कि पंचांग के अनुसार आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 3 अक्टूबर को देर रात बारह बजकर अठारह मिनट से होगी। वहीं इसका समापन 4 अक्टूबर को देर रात दो बजकर अट्ठावन मिनट पर होगा। ऐसे में शारदीय नवरात्र, शारदीय नवरात्रि इन हिंदी का शुभारंभ 3 अक्टूबर से होगा। बता दें कि इसका समापन 11 अक्टूबर 2024 को होगा और अगले दिन यानी 12 अक्टूबर को दशहरा का त्योहार मनाया जाएगा। नवरात्रि कैसे मनाई जाती है? नवरात्रि के 9 दिनों में भक्त देवी दुर्गा के विभिन्न रूपों की पूजा करते हैं। प्रत्येक दिन एक अलग रूप की पूजा की जाती है। पहला दिन शैलपुत्री को समर्पित है, दूसरा दिन ब्रह्मचारिणी को, तीसरा दिन चंद्रघंटा को, चौथा दिन कुष्मांडा को, पांचवा दिन स्कंदमाता को, छठा दिन कात्यायनी को, सातवां दिन कालरात्रि को, आठवां दिन महागौरी को और नौवां दिन सिद्धिदात्री को। नवरात्रि के दौरान भक्त उपवास, पूजा, भजन और कीर्तन करते हैं। वे अक्सर देवी दुर्गा के मंदिरों में जाते हैं और उनकी पूजा करते हैं।
नवरात्रि के अंत में भक्त देवी दुर्गा की आरती करते हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। नवरात्रि का त्योहार हिंदू धर्म में एक महत्वपूर्ण त्योहार है। यह देवी दुर्गा की शक्ति और दया का उत्सव है। यह त्योहार लोगों को आध्यात्मिक रूप से जागृत करने और उन्हें देवी दुर्गा की कृपा प्राप्त करने का अवसर प्रदान करता है। नवरात्रि का आयोजन विभिन्न भागों में भारत में होता है, लेकिन गुजरात, वेस्ट बंगाल और हिमाचल प्रदेश में यह त्योहार विशेष धूमधाम के साथ मनाया जाता है। इसमें रात्रि के जागरण, गरब रास और Durga Puja की खास प्रक्रिया शामिल होती है। नवरात्रि के आखिरी दिन को विजयादशमी या दशहरा के रूप में मनाया जाता है, जिसमें भगवान राम ने रावण को मारकर विजय प्राप्त की थी। नवरात्रि का महत्वपूर्ण हिस्सा यह भी है कि यह आध्यात्मिक उन्नति, शक्ति और समृद्धि की प्रतीक है और लोग इसे आनंद, उत्साह और भक्ति भाव से मनाते हैं। नवरात्रि के नौ दिन और देवी दुर्गा के रूप नवरात्रि एक ऐसा त्योहार है जो लोगों को आध्यात्मिक रूप से जागृत करने और उन्हें देवी दुर्गा की कृपा प्राप्त करने का अवसर प्रदान करता है। यह त्योहार लोगों को जीवन में सफलता और समृद्धि प्राप्त करने के लिए भी प्रेरित करता है। नवरात्रि के नौ दिनों के दौरान देवी दुर्गा के विभिन्न रूपों की पूजा करने का महत्व। एक, शैलपुत्री। देवी दुर्गा का पहला रूप है। वे हिमालय की पुत्री हैं और उनके हाथों में तलवार और कमल का फूल है। शैलपुत्री देवी दुर्गा की शक्ति और दया का प्रतीक है। दो डॉट ब्रह्मचारिणी। ब्रह्मचारिणी देवी दुर्गा का दूसरा रूप है। वे एक तपस्वी हैं और उनके हाथों में कमंडल और जपमाला है। ब्रह्मचारिणी देवी दुर्गा की आध्यात्मिकता और ज्ञान का प्रतीक है। तीन डॉट चंद्रघंटा। चंद्रघंटा देवी दुर्गा का तीसरा रूप है। उनके माथे पर एक अर्धचंद्र है और उनके हाथों में त्रिशूल और खड्ग है। चंद्रघंटा देवी दुर्गा की रक्षा और सुरक्षा का प्रतीक है। चार डॉट कुष्मांडा। कुष्मांडा देवी दुर्गा का चौथा रूप है। वे ब्रह्मांड की उत्पत्ति का प्रतीक है। कुष्मांडा देवी दुर्गा की शक्ति और ऊर्जा का प्रतीक है। पाँच डॉट स्कंदमाता। स्कंदमाता देवी दुर्गा का पांचवा रूप है। वे भगवान कार्तिकेय की माता है। स्कंदमाता देवी दुर्गा की मातृत्व और करुणा का प्रतीक है। छह डॉट कात्यायनी। कात्यायनी देवी दुर्गा का छठा रूप है। वे भगवान शिव की पत्नी हैं। कात्यायनी देवी दुर्गा की शक्ति और साहस का प्रतीक है।
सात डॉट कालरात्रि। कालरात्रि देवी दुर्गा का सातवां रूप है। वे अपने भयंकर रूप के लिए जानी जाती हैं। कालरात्रि देवी दुर्गा की बुराई पर विजय का प्रतीक है। आठ डॉट महागौरी। महागौरी देवी दुर्गा का आठवां रूप है। वे एक सफेद रंग की देवी हैं। महागौरी देवी दुर्गा की पवित्रता और शुद्धता का प्रतीक है। नौ डॉट सिद्धिदात्री। सिद्धिदात्री देवी दुर्गा का नौवां और अंतिम रूप है। उनके हाथों में कमल और त्रिशूल है। सिद्धिदात्री देवी दुर्गा की सिद्धि और ज्ञान का प्रतीक है। नवरात्रि का इतिहास और महत्व क्या है? नवरात्रि का इतिहास प्राचीन काल से ही है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार देवी दुर्गा ने नौ दिनों तक महिषासुर राक्षस से युद्ध किया और दसवें दिन उसका वध किया। इसलिए नवरात्रि को बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक माना जाता है। यह देवी दुर्गा की पूजा का एक महत्वपूर्ण अवसर है। यह एक समय है जब लोग एक साथ आते हैं और अच्छाई की शक्ति पर विश्वास करने के लिए प्रेरित होते हैं। नवरात्रि पर 10 लाइन्स। नवरात्रि पर 10 लाइन्स इस प्रकार हैं। एक डॉट नवरात्रि भारतीय हिंदू धर्म का महत्वपूर्ण त्योहार है। दो डॉट यह त्योहार नौ दिनों तक मनाया जाता है और उन दिनों मां दुर्गा की पूजा की जाती है। तीन डॉट नवरात्रि के नौ दिनों में देवी दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। चार डॉट नवरात्रि के पहले तीन दिन मां काली, मां ब्रह्मचारिणी और मां चंद्रघंटा के रूपों की पूजा की जाती है। पाँच डॉट इस अवसर पर लोग व्रत रखते हैं और धार्मिक गीत और भजन गाते हैं। छह डॉट नवरात्रि के बादले छह दिनों में अलग अलग देवी की पूजा की जाती है। सात डॉट नवरात्रि का महत्व हिंदू संस्कृति में शक्ति की पूजा के रूप में माना जाता है। आठ डॉट यह त्योहार समाज में एकता और सद्भावना का प्रतीक होता है। नौ डॉट नवरात्रि के दौरान सजावट, खाने पीने का आयोजन और सामाजिक आयोजन भी होते हैं। दस डॉट नवरात्रि के दौरान दर्शनीय मंदिरों में भक्तों की भरमार होती है।